हेलो व्यूअर्स, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, काफ़ी सारी ट्रेनिंग्स मैंने अटेंड की हुई हैं यहाँ पर। तो लेकिन इन ट्रेनिंग्स में से कौन सी ट्रेनिंग्स हैं जो हेड हेडमास्टर प्रिंसिपल्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं और जो उन्हें देखना है चाहिए और जो उनके फ़ायदे के लिए हो सकती हैं। तो जैसा कि वैसे तो सारी ट्रेनिंग्स हैं, लेकिन कुछ आ, कहते हैं कि विशेष चीज़ ज़रूर होती है। तो यहाँ पर जैसे कि ये क्रिटिकल पेडागॉजी, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी ट्रेनिंग्स हैं मेरे हिसाब से। मुझे ये हेड के लिए मुझे बहुत ही सही लगी ये ट्रेनिंग्स। और जैसे क्रिटिकल पेडागॉजी है, स्टूडेंट पोर्टफोलियो और स्वॉट एनालिसिस, ये जो ट्रेनिंग है स्वॉट एनालिसिस, ये तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्रेनिंग है सभी प्रिंसिपल्स के लिए। ये तो हर प्रिंसिपल को करना ही करना चाहिए। और एक मुझे ये वाली ट्रेनिंग सबसे बेस्ट लगी हेड मास्टर्स प्रिंसिपल्स के लिए, दार्शनिक सोचने का कौशल क्या, क्यों, कैसे। ये जो ट्रेनिंग है तो एक दार्शनिक सोचने का कौशल एक और दो यहाँ पर स्वॉट एनालिसिस दो और तीन क्रिटिकल पेडागॉजी और चार स्टूडेंट पोर्टफोलियो। ये चार ट्रेनिंग्स मुझे बहुत ही बेस्ट लगी प्रिंसिपल्स के लिए। ये ट्रेनिंग्स तो बहुत ही ध्यान से प्रिंसिपल्स को ज़रूर करना चाहिए और आशा है कि सभी प्रिंसिपल्स इस इन ट्रेनिंग्स को बहुत अच्छे से करेंगे और इनका लाभ उठाएँगे जिस जिससे वो अपने स्कूल को बेहतर बना सकें। Thank you.